चास्ट गंदा हो गया एक और मिला अरे वाँ एक और मिला अरे वाँ एक और मिल गया अरे वाँ अरे वो क्या है तोते बताओ ये क्या चीज हो सकती है देखकर ही पता चलेगा लगता ही ये किसी का कपड़ा है लेकिन यहां कोई दिखाई नहीं दे रहा चलो इसे समांदन में फिक देते है हाँ यही ठीक रहेगा ये गया पानी में अरे वो गायब हो गया वो कहां चला गया ये इतनी रोष्णी कहां से आ रही है सुबह हो गया मुझे बहुत नीन दारी है तोते मुझे बहुत तुमने जो किया उसका शुक्रिया अदाय करता हूं ये तो चांद का एजिंट है चांद जमी पर आ गया तुम हमारा शुक्रिया क्यों करना चाहते हो तुमने मेरे कपड़े जो लटा दिये है असल में आज शाम को तुम दोनोंने मेरे कपड़े वापस कर दिये थे याद है ये गया पाली में अरे तु इसका मतलब वो तुम्हारा कपड़ा था और तुम्हे वापस मिल गया हाँ और इसलिए मैं ये चाहता हूं कि आधी रात को तुम लोग मेरे साथ घूमने चलो क्या आधी रात में घूमने ये क्या कह रहे हो हाँ बिल्कुल तुम जहां भी चाहो मैं तुम्हे अपने साथ ले कर जाओंगा बताओ तुम्हे कहा जाना है अब तुम जल्दी से मेरे साथ चलने के लिए तैयार हो जाओ अरे वाह ये चमकते लगा ये क्या मुसीवत है मेरे पीछे क्यों पड़ा है मुझे अवह डर लग रहा है चला गया हो तुद जय देखो तुम कहां से चमक रहा हो चलो अब हम लोग चलने के लिए तैयार हैं आजाओ मैं नहीं जाओंगा मैं कर जाओंगा चलने में ही भलाई है आँ वाह यहां से सब कितना सुन्दर लग रहा है आजाओ तोटे चेन आजाओ अब हम तारों के गुफा से होकर जाएंगे वाह कितना सुन्दर है वाह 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 अरे अरे यह सारे तारी एक साथ कहा जा रहे है तारों के तालाब में वो देखो वो रहा तालाब यह तारी यहां क्या करने आए है यह साथ तारे इसमें दोबारा चमकने के लिए कूद रहे हैं वाह यह पर से चमकते लगे तारों का ब्यूटी पारलर एक बात बताओ चान के एजिंट क्या मैं भी इसमें कूद सकता हूँ जरूर क्यों नहीं याहू मजा आ गया लगता है तुम दोनों को उसमें मजा रहा है जल्दी से बाहर निकलो खत्रा वेल मजली यहां क्या कर रही है असल में वो वेल मजली यहीं पर रहती है अगर हम यहां से जल्दी नहीं निकले तो वो हम सबको खा जाएगी चलो भागो क्या भाग लोग भाग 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 ओ तो देचेर मैं उस तारी से टक्राकर गिर पड़ा और इसी वजह से मैं गंदा हो गया अब मीड के अंदर है यह तारों के रोने की आवाज है हमें कुछ करना होगा चलो मज़ा चकाते है हो जाए एक बार फिर करते है तो ओते चेर ठीक है पिर्जी अई मरोर बार बढ़ रही है आँ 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 तो तेचे नाकिर वो सो क्या था? शायद सपना था तो तेचे नाकिर वो सो क्या था? मेरी बात सुनो वो सब कोई सपना नहीं था तो तेचे तुम्हें कैसे पता? चान सच में गंदा हो गया है और वो दिखो वो कान है? वो वेल है वो वेल अब चान को साफ करने की कोशिश कर रही है शायद उसे अपने गल्ती का एसास हो गया है इसका मतलब वो इतने भी बुरी नहीं है तो तेचेन बुरा कोई भी नहीं होता रहीं होता